श्री राधे राधे। भक्तों, परम कृपाल प्रभु जीवों के कल्याण के लिए बहुत अवसर प्रदान करते हैं, लेकिन उसका लाभ समझदार व्यक्ति जिनकी बुद्धि बड़ी पवित्र वही उठा पाते हैं, और लोग ऐसे सुअवसर का तिरस्कार कर देते हैं। और प्रभु बारंबार ऐसी कृपा करते हैं जिसके द्वारा अनंत अनंत जीवों का कल्याण होता है। आप श्रवण कर रहे थे महर्षि स्वामी श्री कार्तिकेय जी का दिव्य जीवन चरित्र, और आपने कल श्रवण किया था कि उज्जैन में श्री रामार्चा पूजन का जो यज्ञ था बहुत आनंद के साथ संपन्न हुआ, और जिसके समापन में राधा रानी की जय, महारानी की जय, बोलो कीर्ति कुमारी की जय जय जय, ये कीर्तन हुआ। और ये कीर्तन सुन करके किशोरी जी को आवेश आ गया था। उस समय उनको संभालने वाली केवल एक माता ही सक्षम थी। उनका जो आवेश युक्त स्वरूप था उसको पकड़ना रोकना किसी के संभव बस का नहीं था, किसी के लिए संभव नहीं था। पेड़ों के पत्ते पत्ते पर दौड़ गई वो। आप आश्चर्य करेंगे, वट की लटकी हुई डालियों को उछल उछल कर पकड़ती हैं, किलकारी मारती हैं, पतली पतली डालियों पर भागती जाती हैं, नाचती जाती है कृष्ण कन्हैया का नाम बोलती हुई। और bhai ji बहुत थक गई, उनके बस का नहीं था। तब महाराज जी को बुलाया गया और उन्होंने श्लोक बोल करके किशोरी जी को सावधान किया। और महाराज उस लीला को दर्शन करने का सौभाग्य श्री अनंत प्रकाश ब्रह्मचारी जी को भी प्राप्त हुआ। उन्होंने अत्यंत प्रभावित हृदय से कहा, यह नृत्य तथा आवेश न तो लौकिक है, न सीखा हुआ है, न कृत्रिम है, यह अलौकिक महाभाव का प्रतीक है। और उन्होंने कहा, इस बालिका के स्वरूप में कोई विशिष्ट शक्ति प्रकट हुई है। और सरस्वती बाई से कहा कि तुम केसर मिश्रित चंदन पैरों के तलवों में लगाकर श्वेत वस्त्र बिछा दो, उस पर पैर रखने पर रेखाएं बन जाएंगी, जिन्हें देखकर जयपुर का रेखा विशेषज्ञ बता सकेगा कि ये कौन शक्ति है। किंतु किशोरी जी ने किसी प्रकार उनके इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया। कीर्तन का क्रम लगभग एक बजे रात तक चलता रहा। दूसरे दिन श्री रामार्चा पूजन के उपलक्ष्य में विशाल भंडारा हुआ। और भक्तों, श्री अनंत प्रकाश ब्रह्मचारी जी महाराज जी को किशोरी जी के प्रत्येक अंग से किशोरी जी का दर्शन कर रहे थे, जो उन अनंत प्रकाश ब्रह्मचारी जी महाराज को किशोरी जी के संपूर्ण शरीर से वैराग्य और भक्ति टपकते हुए प्रतीत हो रही थी। उनके बड़े प्रेम पूर्वक सुमधुर स्वर से गान और नृत्य को देख करके ब्रह्मचारी जी आनंद विभोर थे। उनकी आंखों से झरझर झरझर आंसू गिर रहे थे और उन्होंने किशोरी जी को प्रणाम किया। उनके हृदय में दृढ़ धारणा हो गई कि अवश्य ही राधा रानी है ये, इनके द्वारा हमको भगवान कृष्ण के दर्शन सुलभ हो जाएंगे। ऐसा सोच करके ब्रह्मचारी जी महाराज किसी से कुछ न बतलाकर तीन दिनों तक उपवास करते रहे और चौथे दिन ब्रह्म मुहूर्त में लगभग चार बजे उन्हें दिव्य नूपुरों की झंकार और अनुपम संगीत सुनाई पड़ा। महाराज, जो दिव्य नूपुरों की झंकार थी और अद्भुत अनुपम संगीत था, उससे उन्हें बहुत आनंद आ रहा था। अनंत प्रकाश ब्रह्मचारी जी को लगा कि गुरुदेव के चरण में आने पर यह अलौकिक लाभ मुझको मिल गया। ऐसा उन्हें लग रहा था जैसे रास ही मैं देख रहा हूँ कानों के माध्यम से। और उसके बाद दिन में दस बजे स्वयं भक्त वत्सला करुणामयी किशोरी जी ने ब्रह्मचारी जी जो समाधिस्थ थे उन्हें जाकर समझाया कि आपके ऊपर जो कृपा हुई है, कलयुग में आपके लिए इतनी कृपा ही बहुत है। अब आप प्रसाद पाएं और प्रेम बढ़ाएं। प्रभु का प्रेम आपको प्राप्त है, उसी का रस प्राप्त करिए। आंखों से महारास मत देखने की कोशिश करिए, कानों से आपने देख लिया है। भगवान और भी विशेष कृपा करेंगे आपके ऊपर, धीरज रखिए।
और इतने में सरस्वती मैया थाल में परोस कर प्रसाद ले आई और श्री कार्तिकेय जी ने कहा, हठ मत करो, ये प्रसाद इन्हीं का है, इसे पालो। तो ब्रह्मचारी जी ने सोचा कि गुरुदेव भगवान की आज्ञा है और दिव्य शक्ति किशोरी माँ की आज्ञा है, इसलिए इनकी आज्ञा का उल्लंघन करना ठीक नहीं। तब उन्होंने प्रसाद पाया। माघ मास में एक मास की छुट्टी लेकर के किशोरी जी के पिताजी ने भी माताजी सहित उनके साथ गंगा घाट की धर्मशाला में निवास किया। अपनी माताजी सहित श्री bhai ji तथा सपरिवार श्री हरिहर जी महाराज पहले से ही गंगा घाट की धर्मशाला में रह करके स्वामी कार्तिकेय जी महाराज की सेवा और सत्संग का लाभ ले रहे थे। और भक्तों, एक दिन गंगा घाट के उस धर्मशाला में श्री स्वामी कार्तिकेय जी महाराज प्रातः काल जब पधारे तो उस समय वहाँ कीर्तन हो रहा था, अद्भुत दिव्य कीर्तन चल रहा था। और उसको सुनते ही महाराज कार्तिकेय जी को आवेश आ गया और बिल्कुल जैसे अलग था, ऐसा लगता था शिव जी जैसे आ गए। तांडव नृत्य करना प्रारंभ किया और उस समय उनके मुख से सू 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 ऐसी आवाज निकलती थी और उनके केश ऊपर आकाश में उछल रहे थे, फैले हुए थे, केश एक भी नीचे नहीं आता था। तांडव नृत्य की मुद्रा में पैर पृथ्वी पर जोर जोर से धम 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 पड़ रहे थे और वेग संभाले नहीं संभल रहा था। किसी को लगता था जैसे शिवजी प्रकट हो गए हैं और किसी को लगता था हनुमान जी हैं क्या, हनुमान जी का जैसे आवेश आ गया हो। और ऐसा दृश्य अद्भुत था कि महाराज लोग घबरा गए उस दृश्य को देखकर। किसी को सहन करने की शक्ति नहीं थी। अब कैसे सावधान किया जाए इनको, इस विषय में सब सोचने लगे। एक ही सब बात समझ में आई कि जोर जोर से प्रभु का नाम कीर्तन किया जाए और बड़े भाव से महाराज जी को शांत करने के लिए सब लोग कीर्तन करने लगे। तब धीरे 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 उनका चरण हल्का पड़ा, नहीं तो जमीन पर धम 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 चरण पड़ रहा था और तांडव नृत्य शिव जी का चल रहा था।
उसके बाद वे शांत होकर के फिर मंगलनाथ पधारे। और एक बार किशोरी जी ध्यानस्थ मुद्रा में विराजमान थी। उसी समय मगनीराम बांगड़ पुष्कर वालों के गुरु स्वामी श्री वीर राघवाचार्य जी महाराज स्वामी कार्तिकेय जी के दर्शनार्थ मंगलनाथ पधारे। वहाँ ध्यानस्थ मुद्रा में किशोरी जी का दर्शन पाकर के वे बहुत प्रभावित हुए। अतः उसी अवस्था में वह संत जो स्वामी श्री वीर राघवाचार्य जी थे, दंडवत करने लगे बारंबार और अपने लिए श्री भगवान का आदेश बताने हेतु तो किशोरी जी से प्रार्थना करके सामने बैठ गए। तब भगवान ने किशोरी जी के मुखारविंद से श्लोकबद्ध आज्ञा प्रदान की। उसका भाव ये था कि आप शीघ्र यज्ञ कीजिए, अन्यथा महान अनिष्ट होने वाला है। ये सुन करके वे अपना ऋषिकेश जाने का कार्यक्रम स्थगित कर दिए और इंदौर वापस चले गए। और संवत 2001 अर्थात आज से 80 वर्ष पहले की बात है भक्तों, 2001 के वैशाख मास में स्वामी जी ने सवा लक्ष रुपयों से, सवा लाख रुपए आज का मत समझ लेना आप, कितने करोड़ हो गए मैं खुद नहीं बता पाऊंगा। उस समय के सवा लाख रुपयों से इंदौर में विष्णु महायज्ञ का आयोजन किया गया। उस यज्ञ में उन्होंने भक्त समुदाय सहित श्री महाराज जी कार्तिकेय जी और श्री राधिका संभूता किशोरी जी को प्रधान रूप से आमंत्रित किया। उनके बाद अखिल भारत के विशेष गणमान्य संत विद्वान, जो महान महान तपस्वी, सिद्ध, ज्ञानी, भक्त, सबको आवाहन किया और छत्री बाग में विशाल रूप से यज्ञ की तैयारी हुई। संतों का प्रवचन सुनने के लिए हजारों लाखों की जनता बैठने योग्य बड़े सुंदर एवं अति विशाल पांडाल की रचना हुई।
और पुष्पहार बंधनवार, और उस आज से अस्सी साल पहले की बात है भक्तों, उस समय भी बिजली का अधिक से अधिक जितना संभव था सब प्रयोग किया गया था। उस पांडाल में प्रवचन मंच बहुत ऊंचा और मनोरम था। उस मंच पर महाराज जी की समक्षता में दस सहस्र जनता की उपस्थिति में स्वामी श्री वीर राघवाचार्य जी ने लाउड स्पीकर द्वारा ये घोषणा प्रसारित कर दी कि उज्जैन से पधारी हुई भव्य मूर्ति भगवती श्री देवी जी अब आप लोगों को अपना वचनामृत पान कराएंगे। आप लोग इस प्राप्त अनुपम सौभाग्य का लाभ लें। अतः श्रोता मंडली में बाई जी के साथ बैठी हुई किशोरी जी इस घोषणा को श्रवण करते ही उठकर चलने लगे। तो महाराज जी की दृष्टि पड़ी और उन्होंने तुरंत किशोरी जी को आग्रहपूर्वक अपने पास बुला लिया, क्योंकि वे उनकी प्रकृति समझ चुके थे। भक्तों, किशोरी जी ने अभी तक कहीं भी कभी समाज में भाषण नहीं दिया था, इसलिए स्वामी राघवाचार्य जी द्वारा की गई घोषणा सुनकर उन्हें आश्चर्य तो दुख भी हुआ कि हमारी अनुमति के बिना समाज में बोलने की सूचना कैसे प्रसारित कर दी गई। तो स्वामी कार्तिकेय जी की आज्ञा सुनकर किशोरी जी बाई जी के साथ मंच पर पधारी और महाराज जी को प्रणाम करके उन्होंने प्रार्थना की, हमारे में बोलने की योग्यता है ही नहीं और न कभी समाज में हम बोले ही हैं, अतः आज्ञा सुनकर के बहुत संकोच हो रहा है। बार बार किशोरी जी के ऐसा कहने पर तो कार्तिकेय जी ने कहा, श्री जी आप संकोच बिल्कुल छोड़ दीजिए, मेरी आज्ञा है श्याम सुंदर जी का ध्यान करके आप बोलने को खड़ी हो जाइए, उनकी जो इच्छा होगी बुलवा लेंगे आपसे, आप चिंता नहीं करें। महाराज जब कार्तिकेय जी ने ऐसे बड़े जैसे बच्ची को कोई समझावे ऐसे बोले बहुत स्नेह से, तो सारी जनता में घोषणा हो चुकी थी। महाराज जी ने कहा, देखो जनता में घोषणा हो चुकी है, अतएव वीर राघवाचार्य जी की जो प्रार्थना है सर्वश्रवण गोचरा वाणी की अवहेलना नहीं कीजिए, आप भगवान कृष्ण का ध्यान करिए, श्याम सुंदर का ध्यान करिए और बोलने को खड़ी हो जाइए, उनकी जो इच्छा होगी वही बुलवाएंगे, निश्चिंत रहो।
भक्तों, कोई दूसरा व्यक्ति यदि बोलता ना कार्तिकेय जी के अतिरिक्त और कोई उनकी जगह पर ये बात कहता तो किशोरी जी मना कर देती या आज्ञा पालन नहीं करने की स्थिति में रहती हैं। लेकिन अब तो गुरुदेव की आज्ञा थी, तो अब क्या करें। किशोरी जी भगवान जी को प्रणाम करके उनकी आज्ञा से विवश होकर बड़े संकोच के साथ लाउड स्पीकर के सामने खड़ी हुई और उस समय वो सोलह वर्ष की थी। उन्होंने श्याम सुंदर की स्तुति ज्यों ही प्रारंभ की त्यों ही हृदय भर आया और कंठ गदगद हो गया, शरीर में रोमांच हो आया, बोला नहीं जा रहा था। किसी प्रकार अपने को संभाला और गोपियों के प्रेम पर बोलना प्रारंभ करने के बाद फिर उनको समय का भान नहीं रहा। न तो उनको घड़ी देखने की याद थी, न किसी से पूछने की, न किसी और देखने की। बस वो तो भगवान श्याम सुंदर का ध्यान करके गोपियों के प्रेम पर बोलना प्रारंभ हो गया था और जीवन में पहली बार स्टेज पर खड़ी होकर के बोल रही थी, अपार जनता सुनने वाली, और धारा प्रवाह किशोरी जी बोलती रही, बोलती रही। जब समय अधिक हो गया तो स्वामी कार्तिकेय जी महाराज ने bhai ji को संकेत किया कि अब प्रवचन को विराम दिलाने का प्रयत्न कीजिए, क्योंकि और भी कई वक्ताओं को समय दिया जाएगा। और ज्यों ही bhai ji पकड़ करके किशोरी जी को सावधान करने लगी, त्यों ही वे चमक गईं और आंखें खोली तो सामने सारा जनसमूह एकदम शांत और आंसू बहाते हुए सुन रहा था। वो दिखलाई पड़ा जनसमूह। किशोरी जी के नेत्र बंद से जब बोल रही थी वो, और अब वो bhai ji ने जब उनको पकड़ा है तब आंख खुली तो देखा कि जनता रोती हुई उनकी वाणी सुन रही थी। और महाराज सत्संग का सारगर्भित मुख्य विषय कन्याओं, सधवाओं, विधवाओं का धर्म तथा भगवान की वास्तविक सहचरी गोपियों का प्रेम था।
जनता उस प्रवचन को सुनकर के मंत्रमुग्ध सी हो गई थी। सब यही चाहते थे कि हमारा इनसे कब और कैसे मिलन हो। मंच से बड़ी सावधानी पूर्वक कठिनाई के साथ किशोरी जी को निवास स्थान तक पहुंचाया जा सका, क्योंकि महाराज वो सामान्य अवस्था में नहीं थी। किशोरी जी इंदौर के कैलाश भवन में ठहरी थी और महाराज श्री कार्तिकेय जी राम द्वारे में ठहरे हुए थे। तो रात निकलते ही जनता अंधेरे में ही दर्शनार्थ कैलाश भवन पर टूट पड़ी, जहाँ किशोरी जी रुकी थी, जिससे प्रभात क्रिया करनी भी कठिन हो गई। और महाराज जी के पास किशोरी जी की सूचना गई कि हम यहाँ किसी हालत में नहीं रहेंगे, हमें उज्जैन जाने की आज्ञा मिल जाए। तो महाराज जी ने जब जनता का इतना आकर्षण देखा तो किशोरी जी को उज्जैन जाने के लिए तुरंत आज्ञा प्रदान कर दी। उन्होंने देख लिया कि किशोरी जी को ये अपार पब्लिक जो है परेशान करेगी, इसलिए उनको उज्जैन जाने के लिए आज्ञा दी। और कृष्ण गोपाल जी ने कार द्वारा उन्हें उज्जैन पहुंचाने की सेवा संभाल ली। और यज्ञ पूर्ति पर्यंत महाराज जी इंदौर में रहे। पुनः राम प्रपन्नाचार्य जी के साथ गोपी कृष्ण झंवर जी की प्रार्थना को सार्थक बनाने के लिए लाव्या भैरव वाली उनकी बगीची में चले गए और उसी में चातुर्मास्य व्रत पालन किए। सेठ जी तथा उनकी पत्नी दोनों ही बड़े श्रद्धालु और प्रेमी भक्त थे। बगीची में रहने के लिए दो मंजिले की कोठी थी, कूप था और एक विशाल शिवालय भी था। चारों ओर का वातावरण शांत और बड़ा मनमोहक सुहावना था, प्रकृति की शोभा थी। और उस बगीची में श्री राम प्रपन्नाचार्य जी एवं अनंत प्रकाश ब्रह्मचारी जी, ये दोनों ही महाराज जी की सेवा में रहते थे। और राम प्रपन्नाचार्य जी भी सेवक थे, भले ही वे आचार्य संप्रदाय के थे, लेकिन वो थोड़ा सा भी भेद नहीं मानते थे कि मैं दूसरे संप्रदाय का हूँ, ये लोग दूसरे संप्रदाय, ऐसा कुछ नहीं।
ये तो उड़िया बाबा के शिष्य थे महाराज जी, अर्थात शैव संन्यासी के शिष्य थे और राम प्रपन्नाचार्य जी आचार्य, लेकिन ये महान भक्त थे ये लोग, इसलिए इनके मन में थोड़ा सा भी संप्रदाय के भेद की बात नहीं आती थी। प्राणपण से समर्पित होकर श्री राम प्रपन्नाचार्य जी महाराज और अनंत प्रकाश ब्रह्मचारी दोनों बिल्कुल एक जैसे होकर के कार्तिकेय जी महाराज की सेवा करते थे। दोनों को अयाचक व्रत पूर्वक केवल भिक्षावृत्ति से रहने की आज्ञा थी। और कार्तिकेय जी महाराज भी थोड़ा सा भी भेद नहीं करते थे कि ब्रह्मचारी मेरा शिष्य है और राम प्रपन्नाचार्य जी और किसी के शिष्य, ऐसा कुछ भी भेद नहीं करते। दोनों के लिए एक ही आज्ञा थी कि आप लोग भिक्षावृत्ति से रहोगे, भिक्षा का अन्न जो मिलेगा उसी को पाओगे भगवान को भोग लगा के। और चातुर्मास्य के अंतराल में ही श्री महाराज जी के दर्शनार्थ श्री बाई जी और दादी जी के साथ किशोरी जी उज्जैन से उस बगीची में पधारी। अवसर देखकर एक दिन उन्होंने महाराज जी से निवेदन किया कि पिताजी ने इस समय मुझे आपसे संस्कृत पढ़ने के मुख्य उद्देश्य से भेजा है। ये सुन करके महाराज श्री कार्तिकेय जी ने शुभ मुहूर्त देखकर किशोरी जी को श्रीमद् भागवत के माध्यम से देव भाषा पढ़ाना प्रारंभ किया। उन्होंने कहा, संस्कृत तो पढ़ना ठीक है, लेकिन नास्तिक वाली कोई चीज़ नहीं पढ़ना है, इसलिए भागवत के माध्यम से संस्कृत पढ़ो। ज्यों ही भगवत प्रेम ध्यान की लीलाओं का प्रसंग आता, महाराज किशोरी जी अंतर्वृत्ति हो लीला में डूब जाती थी और ऐसा दैनिक देखने को मिलता था। तो महाराज जी को पढ़ाना मुश्किल पड़ गया, इसलिए उन्होंने स्थगित कर दिया पढ़ाना। और किशोरी जी से कहा, पढ़ने का जो फल होना चाहिए वही जब सहज रूप में प्राप्त है, तब बरबस बहिर्वृत्ति करके अक्षर या शब्द रटने का प्रयास चिंतामणि के स्थान पर कांच खंड लेने के समान है। अर्थात किशोरी, तुमको चिंतामणि भगवान ने दिया है, तुम उसकी जगह पर कांच के टुकड़े क्यों लेना चाहती हो? तुमको पढ़ने का जो भागवत पढ़ने का फल है वो पहले से सहज रूप में प्राप्त हो चुका है। अब बरबस बहिर्वृत्ति की तरफ क्यों जाकर अक्षरों को रटने का प्रयास करती हो?
इसलिए जहाँ तक हो आप निश्चिंत हो करके ध्यान भजन लीला में अनुरक्त रहती हुई अंतर्वृत्ति रखिए, बहिर्वृत्ति करने की कोशिश मत कीजिए। इसलिए आपको भागवत पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। और जैसे आपका स्वरूप है अंतर्वृत्ति, और आप जो भागवत प्रेम एवं ध्यान, ध्यान की लीलाओं में डूबी रहती हैं, प्रभु की लीला में निमग्न हो जाती हैं, समाधिस्थ हो जाती हैं, आपका वही स्वरूप मुझे ज़्यादा पसंद है। मुझे प्रसन्नता है आपकी उस वृत्ति को देखकर, उस स्वरूप को देखकर। तो मेरी प्रसन्नता जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए आपको भागवत पढ़ने की आप जगह पर जैसे आपका स्वरूप भगवान ने दिया है वो वही आपके लिए ठीक है। मुझे उसी में संतुष्टि हो रही है, इसलिए मैं अब आपको पढ़ाना नहीं चाहता। तब से किशोरी जी विशेष करके अंतर्वृत्ति में ही रहने लगी। पढ़ना लिखना और बाहरी समस्त व्यवहार स्थगित हो गए। वो तो पिताजी की आज्ञा से संस्कृत पढ़ने आई थी, लेकिन गुरुदेव ने कह दिया आपकी स्थिति पढ़ने से बहुत ऊपर पहुंच चुकी है। पढ़ने का जो लक्ष्य होता है, लाभ होता है, वो सब आपको पहले प्राप्त हो चुका है। इसलिए चिंतामणि को उपेक्षा करके और कांच के टुकड़े मत इकट्ठा करो। संस्कृत भाषा आप, आपके लिए कोई फायदे की चीज़ नहीं है, क्योंकि उसकी उसकी सीमाओं को पार कर चुके हैं आप। महाराज बहुत ही अलौकिक थी ना ये। कई कई जन्म तक बहुत अनुष्ठान, पूजा पाठ, भक्ति करने पर भी जो किसी को मिलना संभव नहीं है, वो किशोरी जी को पहले से प्राप्त था, क्योंकि राधा रानी के अंश से इनका जन्म हुआ था। और जिन जिन लोगों को थोड़ा भी पता चल पाता था उनकी दिव्यता का, वो लोग उनके दर्शन से ही लाभान्वित हो जाते थे और उनका साष्टांग वंदन करते थे और अपना जीवन धन्य मानते थे। और इसीलिए तो गुरुदेव भी उनको बहुत आदर के साथ बोलते थे, बहुत आदर के साथ बोलते थे। और उनके विषय में और मैं आपको सुनाऊंगा आगे। आज इन महान दिव्य भगवदीय विभूतियों को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।